दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको tally prime सॉफ्टवेयर की एक ऐसी मैजिक्स कमांड के बारे में बताने वाला हूं जो कि एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो दोस्तों अगर आप भी किसी कंपनी में प्रैक्टिकल अकाउंटिंग मेंटेन करते हो और वहां पर टैली सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हो तो ये ट्रिक्स आपके बहुत ही काम आने वाली है। तो दोस्तों वीडियो का पूरा कंप्लीट देखना, वीडियो अगर आपको पसंद आए, नॉलेजेबल लगे तो जरूर लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, साथ पर ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहन सुथार और स्वागत आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं उस मैजिक कमांड्स के बारे में। तो दोस्तों ये जो मैजिक कमांड्स हम यूज करने वाले हैं ये है हम किसी भी ट्रांजैक्शन को एक मतलब टेम्परेरी रूप से रिमूव करने के लिए किस तरीके से करेंगे। तो दोस्तों हम एग्जाम्पल के लिए एक किसी भी कस्टमर का स्टेटमेंट हम ओपन कर लेते हैं। इसके लिए हम डिस्प्ले पर जाएंगे, अकाउंट्स बुक पर जाएंगे और लेजर पर जाएंगे। और जैसा कि हमने यहाँ पर एक कस्टमर है राजकुमार, इसका लेजर हमने ओपन कर लिया। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो हमारी इसमें ट्रांजैक्शन हुई है 5 सितंबर से लेके और 6 सितंबर तक की कुछ ट्रांजैक्शन है, कुछ 5 सितंबर की है और कुछ ट्रांजैक्शन इसमें 6 सितंबर की है। तो अब दोस्तों कई बार ऐसा होता है भी मान लीजिए आपने किसी कस्टमर को स्टेटमेंट मेल करनी है, पीडीएफ करनी है, चाहे एक्सेल करनी है, जो भी करनी है, लेकिन अगर आप ये चाहते हो भी इसमें से कुछ एक ट्रांजैक्शन आपको हिडन करनी है, यानी कि ये जो ट्रांजैक्शन है ये ट्रांजैक्शन सारी के सारी ट्रांजैक्शन कस्टमर को शो ना हो। अब फॉर एग्जांपल दोस्तों जैसे कि अब हमारे पास हमने यहाँ पर एक कमांड देते हैं, मान लीजिए हमें 6 तारीख की कुछ भी इसमें से 6 सितंबर 2021 की कुछ मतलब जो ट्रांजैक्शन है वो हमें यहाँ पर हाइड करनी है, यानी कि सभी ट्रांजैक्शन 6 तारीख वाली नहीं दिखानी है। तो लेकिन अगर हम यहाँ पे टैली में कमांड देते हैं, पीरियड अगर हम चेंज करते हैं एल्ट एफ टू के साथ में, तो जैसे कि हमने हमारे 1 सितंबर से लेके 6 सितंबर तक हमने स्टेटमेंट दे दी, तो 6 सितंबर में आप देखोगे सारी की सारी ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पर शो करेगा। तो अब आप चाहते हो भी 6 तारीख में आपने जितना लास्ट की जो सेल करी है एक उसको आपको हाइड रखना है, यानी कि ये जो डिटेल है, ये जो ट्रांजैक्शन है ये उस कस्टमर के पास ना जाए। और उसके बाद में ये जो लास्ट कैश रिसिप्ट आपके पास आई है, यानी कि लास्ट पेमेंट जो आपके पास रिसीव हुई है कस्टमर की, वो भी इस स्टेटमेंट में कस्टमर को ना दिखे। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हो यहाँ पर कस्टमर का जो बैलेंस है, हम इसको रनिंग बैलेंस के साथ ले लेते हैं। F12 press करेंगे और बिल्कुल लास्ट के अंदर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शो रनिंग बैलेंस का, तो इस ऑप्शन को आपको यस कर लेना है।
हम इसको यस करेंगे। तो जैसे यस करेंगे तो आप देखो इसके साथ में ना हमारा ये क्लोजिंग बैलेंस है साथ के साथ रनिंग होना स्टार्ट हो गया है। तो अभी आप देख रहे हो इसका जो क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है लास्ट एंट्री तक का उनतीस हज़ार नौ सौ अड़तीस रुपये और चौरासी पैसे, और यही बैलेंस अब आपको यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है उनतीस हज़ार नौ सौ अड़तीस रुपये और चौरासी पैसे। लेकिन अब हमें लास्ट के ट्रांजैक्शन को हाइड करना है, तो इसके लिए हम शॉर्टकट यूज करते हैं। इसका जो कमांड है हमारी कंट्रोल प्लस आर। दोस्तों कंट्रोल प्लस आर, तो ये कमांड आपको यहाँ पर कहीं पे भी शो नहीं होगी, ये एक तरीके की हिडन कमांड है। तो कंट्रोल और हम आर करेंगे तो आप देख रहे हो, अभी आपको एक बार थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये हमारी लास्ट ट्रांजैक्शन है सेल की और ये है लास्ट पेमेंट रिसीव की पैंतालीस सौ रुपये की। तो उसके बाद में हम कंट्रोल आर करेंगे, तो जैसे हम कंट्रोल are के देखो आप वो जो एंट्री थी यहाँ से वो लास्ट सेल की हट गई। इसी तरीके से हम इसको पैंतालीस सौ रुपये वाली जो लास्ट रिसीव है इसको भी इसके ऊपर क्लिक करके और कंट्रोल आर करेंगे तो आप देख रहे हो ये ट्रांजैक्शन भी अब यहाँ से हट गई है। और अब आपका इसका बैलेंस देख रहे हो बाईस हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये और नाइन्टी सिक्स पैसा रह गया। दोस्तों अब आप चाहते हो भी ये जो स्टेटमेंट आपको जो दिखाई दे रही है ये आपको कस्टमर को पीडीएफ के द्वारा मेल करनी है, तो हम इसको यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेंगे, एल्ट ई हम यूज करेंगे और उसके बाद में ये हमारा पीडीएफ पे चला जाएगा। तो आप देख रहे हो अब ये जो ट्रांजैक्शन है हमारी कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगी। तो अब यहाँ पर इसका जो कस्टमर का बैलेंस आएगा वो देख रहे हो बाईस हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये का ये क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है। अगर हम टैली की बात करें तो टैली में अभी आपको वो डाटा हिडन दिख रहा है, लेकिन हम एक बार अगर स्केप करके बैक आ जाएंगे और वापस इसी कस्टमर को ओपन करेंगे तो वो ट्रांजैक्शन हमारे पास अब वापस शो होने लग जाएगी। तो दोस्तों ये होती है टेम्परेरी हम रिमूव कर रहे हैं, इसको डिलीट हमने नहीं किया। डिलीट करेंगे तो ये सारी प्रॉब्लम हो सकती है, इसकी एंट्री हमें वापस करनी पड़ सकती है। तो हमने इसको टेम्परेरी रूप से रिमूव कर दिया कंट्रोल प्लस आर की कमांड से। तो अगर हम ओरिजिनल इसका स्टेटमेंट देखें हमारी बुक्स में तो इसका बैलेंस अब उनतीस हज़ार नौ सौ अड़तीस रुपये आ रहा है और पीडीएफ अगर फाइल जो हमने सेंड करी है उसके अंदर बाईस हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये और नाइन सिक्स पैसा आ रहा है। तो दोस्तों कई बार होता ऐसा, ये कमांड कब यूज की जाती है, जब हम किसी मतलब कस्टमर की प्रैक्टिकल अकाउंटिंग मेंटेन करते हैं कंपनी में, तो कुछ एक ट्रांजैक्शन ऐसी होती है जो मान लीजिए वो ट्रांजैक्शन हमने कर ली, लेकिन वो ट्रांजैक्शन अभी तक हमारा जो कस्टमर है उसने अपने बुक्स में मेंटेन नहीं किया हुआ, लेकिन वो चाहता है भी जितनी एंट्री उस कस्टमर ने कर रखी है उतनी एंट्री हम उसको भेजें ताकि वो हमारे इसका जो क्लोजिंग बैलेंस है वो इसके साथ हमारी बुक्स के साथ टैली कर सके। अब मान लीजिए हमने लास्ट जो सेल का इनवॉइस रिमूव इसलिए किया था क्योंकि कई बार ऐसा होता है भी कस्टमर ने जो जस्ट लास्ट ट्रांजैक्शन हमने करी होती है वो उसकी एंट्री अपने बुक्स में उसने नहीं करी, न तो लास्ट सेल की करी यानी कि उसकी तो परचेज होगी, और ना ही लास्ट जो हमारी रिसिप्ट है तो कस्टमर की पेमेंट होगी, उसने दोनों ट्रांजैक्शन अपनी बुक्स में मेंटेन नहीं करी, तो उसके बैलेंस में और उसके अपने बैलेंस में ये जो डिफरेंस आएगा तो उसकी वजह से कस्टमर को थोड़ा सा परेशान हो सकता है। तो हम चाहते हैं भी जो एंट्री कस्टमर ने अभी तक नहीं कर रखी है, केवल जो उसने कर रखी है वही एक बार मैच मतलब इसको टैली करना चाहता है, तो उसकी हम इसको हाइड करके कुछ भी कर सकते हैं, यानी कि इसको यहाँ से जो टेम्परेरी रूप से इसको हिडन कर सकते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है अभी हम इसको कोई लास्ट ट्रांजैक्शन हिडन कर सकते हैं, तो बीच में से कोई भी ट्रांजैक्शन आप इसको कंट्रोल प्लस आर की तरफ से हिडन कर सकते हो। जहाँ जहाँ भी आप कर सकता जाएगा ये कंट्रोल are से आपकी सारी हिडन होती जाएगी। अब देख रहे हो सारी ट्रांजैक्शन हिडन होगी, लेकिन हम स्केप करके वापस बैक आएंगे और वापस इंटर प्रेस करेंगे तो सारी ट्रांजैक्शन हमारे पास वापस शो करनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों I hope कि ये आज की जो मैजिक ट्रिक आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो दोस्तों लाइक दे के जरूर जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।